इनका रिजल्ट 99 पॉइंट समथिंग है। कितने घंटा पढ़ते थे?
कभी कभी बारह घंटा भी हो जाता था।
लगातार मेहनत करने से सफलता मिलती है।
लास्ट का चार महीना हम ज़्यादा अच्छे से पढ़े हैं।
फर्स्ट अटेम्प्ट में 465 के आसपास था, फिर 520 और फिर 608। असफलता की सीढ़ियों पर चढ़ते हुए सफल व्यक्ति बन करके दिखाया है। पटना से ये तैयारी करके NEET क्रैक किए हैं और 608 नंबर लेकर के आए हुए हैं। इनका रिजल्ट 99 पॉइंट समथिंग है Percentile. तो इनका आज इंटरव्यू लेंगे और इनसे बात करेंगे और देखेंगे कि क्या ये मोटिवेट कर पाते हैं, कितना बता पाते हैं। इनको कॉलेज मिला है नालंदा में, वी आई एम एस नाम है, Vardhman institute of medical sciences. तो इनका रिजल्ट तो पहले आ चुका था, लेकिन कॉलेज नहीं मिला हुआ था। कॉलेज मिलता है थोड़ा समय में और हम लोग इंटरव्यू शूट कर रहे थे, कुछ लोग कहने कहने लगता है कि यार कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा ये सब, तो इसीलिए अब कॉलेज मिल चुका है इसलिए इंटरव्यू शूट कर रहे हैं। सबसे पहले अपने बारे में बताइए कि आपका नाम क्या है ये सब।
मेरा नाम श्याम सुंदर है और मैं कल्याणपुर प्रखंड प्रखंड के शंभुचक पंचायत से बिलोंग करता हूँ और मेरे पिताजी का नाम शशिभूषण प्रसाद है।
तो अब आप अपने एजुकेशन के बारे में बताइए कि कहाँ कहाँ पढ़े, कैसे इस सफ़र को यहाँ तक पहुँचे हैं।
सबसे पहले तो मैं <clears throat> अपना स्टडी शुरुआती के दिन में मैं गांव से स्टार्ट किया था शंभुचक से, उसके बाद कल्याणपुर आया, उसके बाद मोतिहारी गए हम लोग 2012 में, उसके बाद सी एम जी स्कूल में पढ़े और उसके बाद सी एम जी स्कूल में एक साल पढ़ने के बाद हम और ये आप मैंने आपके साथ दौलत अली के साथ टेंथ टेंथ तक पास आउट किए दो हज़ार अठारह में, साथ में ही रहे। उसके बाद हम पटना चले गए, उसके बाद ये कोटा चले गए NEET के प्रिपरेशन के लिए।
हाँ, तो हम लोग जो है कि डी ए वी में एक साथ पढ़ते थे और घर पे भी रूम हम लोग का पास में था, तो सेल्फ स्टडी भी हम लोग लगभग साथ में कभी-कभी किया करते थे। और उसके बाद जो है कि टेंथ में आप चले गए पटना टेंथ के बाद, और हम चले गए कोटा। तो पटना गए तो पटना में कहाँ इंस्टीट्यूट, किस इंस्टीट्यूट में आपका नाम था?
पटना में तो बहुत सारा पहले इंस्टीट्यूट को देखें जाके पता किए उसके बारे में, लेकिन सबसे पता चला कि गोल इंस्टीट्यूट ही सबसे बेहतर है पटना के लिए, तो आखिरकार उसी में जाके एडमिशन हुआ।
तो आपका टेंथ तो डी ए वी से था, उसके बाद आप पटना चले गए। पटना में गए तो फिर आपका ट्वेल्थ में एडमिशन कहाँ पे था?
ट्वेल्थ में एडमिशन मोतिहारी के एम एस कॉलेज में था।
और टेंथ में आपका कितना नंबर था?
टेंथ में तो एटी सेवन परसेंट समथिंग था।
और ट्वेल्थ में कितना परसेंट आया?
ट्वेल्थ में भी एटी फोर परसेंट था।
बिहार बोर्ड से एटी फोर परसेंट है ना?
जी।
और पटना में गोल इंस्टीट्यूट से आप तैयारी कर रहे थे। तो फर्स्ट अटेम्प्ट आपका 2020 में था, है ना? 20 में ट्वेल्थ पूरा हुआ।
हाँ, दो हज़ार प्रिपेयरिंग फेज में दो हज़ार बीस हुआ।
हाँ, तो 20 में कितना NEET में आया था?
उसमें फोर सिक्सटी फाइव के आसपास आया था।
और फर्स्ट अटेम्प्ट, फिर सेकंड अटेम्प्ट आप लिए?
फिर सेकेंड अटैम्प्ट ही पटना से।
आ, गोल से ही थे?
हाँ, गोल सही है।
आ, कितना आया?
उस समय फाइव ट्वेंटी था सेकेंड अटैम्प्ट में।
सेकेंड अटेम्प्ट में फाइव ट्वेंटी आया। वो ये थर्ड अटेम्प्ट था ना?
ये थर्ड अटैम्प्ट हुआ।
कितना
इसमें सिक्स मैंने 608 आया।
608 99 Percentile जो कि होता है। तो देखिए फ़र्स्ट अटेम्प्ट में 465 के आसपास था, फिर 520 और फिर 608 एक ग्रेजुअल इंक्रीज आप देख पा रहे होंगे कि आया। तो लगातार मेहनत करने से सफलता मिलती है। सफलता असफलता की सीढ़ी है ऐसा कहा जाता है, और ये इनका प्रमाण है कि इन्होंने धीरे धीरे असफलता की सीढ़ियों पर चढ़ते हुए सफल व्यक्ति बन करके दिखाया है और कल होकर के ये डॉक्टर बनेंगे। तो आप ये बताइए कि NEET की तैयारी लगभग आप चार साल किए हैं तो कितने घंटा पढ़ते थे?
मतलब देखा जाए तो छः घंटे के आसपास पढ़ा जाता था, लेकिन कभी कभी दस घंटा हो गया, कभी कभी बारह घंटा भी हो जाता था।
छः घंटा ये जो हुआ ये सेल्फ स्टडी हुआ है ना?
सेल्फ स्टडी हुआ।
और आप अगर कोचिंग करते हैं तो छः घंटा वो जोड़ लीजिए तो लगभग बारह घंटे है ना?
छः घंटे या पाँच घंटा उसमें बिता देते हैं। हाँ।
लगभग दस बारह घंटे डेली स्टडी ये जो रेगुलर होता है ना?
जी। किसी किसी दिन होता था कि नहीं, पढ़ने का मन नहीं भी किया तो छोड़ देते थे।
आ, तो कभी कभी बैक भी हो गया। तो आ, इसमें जो लास्ट वन ईयर है जो पिछला एक साल रहा है इसमें आपका कितना मेहनत रहा है?
जी।
मतलब पहले से रिलेटिवली ज़्यादा या फिर कम क्या मतलब कुछ?
जैसे मतलब ये थर्ड वाला अटैम्प्ट हुआ ना, इसमें हम जब स्टार्ट किए थे तो उस समय सीरियस नहीं थे, तो उस समय हम मान चलिए चार पाँच घंटा पढ़ते थे डेली का सेल्फ स्टडी सिर्फ।
हाँ। हाँ।
तो फिर उसके बाद लास्ट में चार महीना जब एग्जाम का समय आया तो उस टाइम से हम मतलब आठ घंटा या सात घंटा डेली पढ़ते थे। उस मैंने लास्ट का चार महीना हम ज़्यादा अच्छे से पढ़े हैं।
हाँ। तो आप दिन में ज़्यादा पढ़ते थे रात में या सुबह में ये कुछ बताइए।
हम सुबह में पढ़ते थे ज़्यादा।
और सुबह कितने बजे उठ जाते थे?
सुबह उठने का टाइमिंग तो वही सात आठ बजे।
तो सुबह हुआ। <laughs> सुबह थोड़े हुआ। अच्छा ठीक है। पर सुबह सात आठ बजे से उसके बाद कब तक?
मतलब उसके बाद <clears throat> बीच में जो भी ब्रेकफास्ट है और उसके बाद से लेकर हम पूरा एकदम शाम तक।
हाँ। ओ।
उसके बाद बीच में मतलब जो गोल था मेरा इंस्टीट्यूट में चले जाते थे खा पी के, और वहाँ से एकदम शाम को आते थे एक बजे रात में आठ बजे।
हाँ हाँ। गजब। मतलब कि सुबह आप उठे तैयार हुए खाना वाना खा लिए जो भी खाना है।
हम्म, और फिर उसमें कुछ ले लिए कुछ ब्रेकफास्ट के लिए बीच में, और वहीं पे खा के अपने रात में आए आठ बजे, साढ़े आठ में, जब इंस्टीट्यूट बंद बंद होता था तब।
गोल के जो अच्छा। और ओ तो गोल विलेज में ये पूरा सुविधा उपलब्ध है?
गोल भेज का नहीं है, गोल का बात कर रहे हैं।
अच्छा गोल में ही है आप सेटअप अपना किए हुए थे इस तरीके से कि ना?
हाँ, क्योंकि घर पर रहा था तो घर पर तो पढ़ाई नहीं होता है ढंग से, क्योंकि
चलिए बहुत बढ़िया। हाँ तो घर पे पढ़ाई नहीं होता यही तो मिसकंसेप्शन को हम दूर करने के लिए घर ही पे थे और घर ही से हम NEET क्रैक किए थे।
अच्छा।
तो लेकिन हाँ सबका अपना अपना एक तरीका है।
हमसे तो नहीं हो रहा था।
हमने उसको एग्जाम्पल को सेट करने का प्रयास किया। मेरा आकलन ये रहता है कि अगर आप छः घंटा सेल्फ स्टडी और छः घंटा ट्यूशन जा कर के मतलब कोचिंग लेते हैं तो NEET निकल जाता है, ठीक है। तो लगभग वही चीज़ है इनके साथ भी, ये आठ घंटा दस घंटा कभी किए, कभी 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 छूट भी गया, लेकिन एक एवरेज निकालिएगा तो वही छः घंटा के आसपास आता है और इन्होंने क्रैक किया हुआ है। तो ये बताइए अपने गांव के बच्चों को, आस पड़ोस के लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मतलब यही बोलना चाहेंगे कि पढ़ाई उतना भी डिफ़िकल्ट चीज़ नहीं है। अगर सीरियस होकर थोड़ा सा थोड़ा सा भी सीरियस है तो बहुत आसान चीज़ है। इसको आराम से पढ़ा जा सकता है मतलब और उसके बाद कोई भी कम्पिटेटिव एग्ज़ाम क्लियर किया जा सकता है। और गाँव के बच्चों को यही कहना चाहेंगे कि मतलब आसपास मतलब कुछ नहीं करने से अच्छा है कि थोड़ा पढ़ाई पे ही ध्यान दे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
हाँ।
थोड़ा लाइफ सेटल हो जाएगा तो किसी भी फ़ील्ड में अगर पढ़ाई कीजिएगा तो।
आपके इस सफ़र में किसी का ऐसा इम्पोर्टेंट साथ आपको मिला हो तो उनके बारे में कुछ बता सकते हैं तो बताइए।
इम्पोर्टेंट योगदान का मतलब होता मतलब हो गया कि गार्जियन का तो होता ही है, उसके अलावा जैसे मैं फ्रेंड्स लोग हो गया और फ्रेंड बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जैसे मैं जो मतलब मेरे बैचमेट ही थे जो निकाल लिए हैं, मगर मेरे साथ ही पढ़ रहे हैं वो निकाल लिए हैं, तो उससे ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है क्योंकि लगता है कि वो कहीं ना कहीं चला गया तो हमको भी जाना चाहिए।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
तो ऐसे ही बहुत सारा पटना में मेरा दोस्त है जिसमें प्रियांशु हो गया, अनमोल हो गया, और यहाँ पे खुद ही दौलत अली खुद ही है।
हाँ।
तो मैं कहा कि मेरे साथ टेंथ से भी पढ़े हैं तो ज़्यादा मोटिवेशन इनसे भी मिलता है।